नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है विमल सिंह Balaji Study Adda में आपका स्वागत है। आज तारीख है आपकी 31 दिसंबर 2022 की। शिक्षा संबंधित क्या सभी अपडेट हैं, एक करके सभी की बात करते हैं। लास्ट में कुछ करंट अफेयर की बात करेंगे। सबसे पहली अपडेट की बात करते हैं, जो कि कोई अपडेट नहीं है, एक्चुअल में KVS की एग्जाम डेट से रिलेटेड काफ़ी सोशल मीडिया और यूट्यूब पर जो है आपको देखने को मिलेगा कि जो इसकी परीक्षा है वो आपकी फरवरी में हो सकती है, ऐसा जो है वो माना जा रहा है। परंतु अगर आप ऑफिशियल वेबसाइट पर विजिट करेंगे तो यहाँ पर आपको किसी भी प्रकार का कोई नया नोटिफिकेशन या अनाउंसमेंट देखने को नहीं मिलेगा। तो फिर ये परीक्षा तिथि के बारे में बात कहाँ से आ रही है, तो ऐसा माना जा रहा है कि परीक्षा के लिए जो ऑनलाइन सेंटर जो है वो सेलेक्ट किए जाते हैं, उसके लिए पहले से लैब बुक की जाती है। तो उन लैब को बुक करने के लिए उस सेंटर को एक ईमेल भेजा जाता है और उसी ईमेल के तहत ही ये अटकलें लगाई जा रही हैं कि फरवरी में आपका एग्जाम हो सकता है। मैं क्या कह रहा हूँ, हो सकता है, ऐसा यहाँ पर कोई भी ऑफिशियल नोटिफिकेशन नहीं है। मैंने ऑफिशियल वेबसाइट का इसलिए आपको दिखाया भी स्क्रीनशॉट पर। मेरा काम है हर तरीके से आपको अपडेट रखना। तो ये तारीख आपकी सभी जगह वायरल हो रही थी, क्यों वायरल हो रही है वो ये रीजन था। और ये केवल और केवल एक अनुमानित एक ही जगह का सेंटर का कोई ईमेल आईडी है, उसी को लेकर के वायरल ये डेट हो रही है, परंतु अभी तक कोई ऑफिशियल अपडेट है नहीं। तो आप ये मान करके चलिए कि तैयारी तो आपको हमेशा अपनी एक कदम आगे रखनी है। अगर एग्जाम फरवरी में हो जाए तो उसके लिए भी आपको तैयार रहना है। अगली अपडेट, प्राइमरी शिक्षक एक दशक बाद पदोन्नति पाएंगे। यहाँ पर लखनऊ से जो है वो न्यूज़ है और एक दशक बाद प्राइमरी शिक्षकों के प्रमोशन का रास्ता साफ हो गया है। जल्द ही प्राथमिक विद्यालयों के प्रधानाध्यापक और शिक्षकों को प्रोन्नति दी जाएगी। बेसिक शिक्षा विभाग के विशेष जो सचिव हैं उन्होंने इस संबंध में आदेश जारी कर दिया है। और वहीं जूनियर स्कूल के शिक्षकों की प्रोन्नति पर निर्णय के लिए हाईकोर्ट में भी सरकार मजबूत पैरवी करेगी। और साथ ही साथ परिषदीय स्कूलों में तीन दशमलव छह सात लाख शिक्षक और सत्तर हजार प्रधानाध्यापक हैं, उसको लेकर भी यहाँ पर बताया गया है। अगली अपडेट, परिषदीय स्कूलों में आज से शीतकालीन अवकाश देखने को मिलेगा। प्राथमिक और उच्च प्राथमिक विद्यालयों में शीतकालीन अवकाश इकतीस दिसंबर से चौदह जनवरी तक होगा। पंद्रह जनवरी को रविवार, इसलिए विद्यालय में पठन कार्य सोलह जनवरी से स्टार्ट होगा। माध्यमिक शिक्षकों के ऑनलाइन तबादले की आस जगी। दिल्ली पुलिस में हेड कांस्टेबल मिनिस्ट्रियल का परिणाम जारी कर दिया गया है। प्रयागराज से न्यूज है। तिरासी हजार करोड़ के करार, लाखों को मिलेगा रोजगार। लखनऊ से जो है वो न्यूज है। अगली अपडेट, गणित में निधि चौधरी, रसायन में अंकित को गोल्ड मेडल। चंदौसी से जो है वो न्यूज है। नई पेंशन योजना के विरोध में परिषदीय जो शिक्षक हैं उनका प्रदर्शन, लखनऊ से न्यूज है। हिंदी के सत्तर साहित्यकार सम्मानित, लखनऊ से जो है वो न्यूज है। पुस्तक अथर्वा मैं वही वन हूँ, इस तरीके की जो पुस्तक है उनको पुरस्कार दिया गया। पहली जनवरी से शुरू होगा पचहत्तर जिले पचहत्तर दिन सफाई अभियान, लखनऊ से जो है वो न्यूज है।
गाँव में सेवा से मोहभंग, डेढ़ सौ पंचायत सहायकों ने नौकरी छोड़ी, उसी को लेकर यहाँ बताया गया है। परिषदीय स्कूलों में लैब और स्मार्ट क्लास विकसित होंगी, नोएडा जो है उस news. Amar Ujala job alert की बात करें तो N I L E R D में मौके, टोटल बीस पद हैं, डायरेक्ट के विभिन्न पद पर रिक्तियां हैं और नीचे ऑफिशियल वेबसाइट है। C S I R C L R I में अवसर पंद्रह पद हैं, साइंटिस्ट के पद खाली हैं, सौ रुपये शुल्क और ये ऑफिशियल वेबसाइट। ए ए आई में करें आवेदन, तीन सौ चौंसठ पद हैं, जूनियर एग्जीक्यूटिव मैनेजर और अन्य पद रिक्त हैं, एक हजार रुपये शुल्क और ये ऑफिशियल वेबसाइट। अगली अपडेट आपकी है ऋषभ पंत जो क्रिकेटर हैं, भीषण सड़क हादसे में बाल बाल बचे क्रिकेटर, और ये भी यहाँ पर साइड में लिखा है प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जो है उनके द्वारा जानकारी ली गई। अगली अपडेट, हीराबेन पंचतत्व में विलीन पीएम मोदी जो है उनकी माता श्री जो है सौ वर्ष की उम्र में उनका निधन हुआ, उन्हीं को लेकर यहाँ बताया गया है। अगली अपडेट, शीर्ष पुरस्कारों की दौड़ में मंधाना जो है वो अकेली भारतीय हैं, आईसीसी जो है वो सम्मान देगी और स्मृति को मिलेगी नैन मुनि से टक्कर। मंधाना पिछले वर्ष भी सर्वश्रेष्ठ महिला क्रिकेटर जो है वो बनी थी, वो भी यहाँ पर बताया गया है। साथ ही आईसीसी के वार्षिक पुरस्कारों के लिए जो नामित खिलाड़ी हैं उसमें पुरुष one day cricketer of the year में बाबर आजम पाकिस्तान के, महिला one day cricketer of the year में एलिसा हीली ऑस्ट्रेलिया की हैं। और भी लोगों के नाम है पर मैं एक ही एक बता रहा हूँ। पुरुष T twenty cricketer of the year में सूर्य कुमार यादव भारत के, महिला T twenty cricketer of the year में स्मृति मंधाना भारत की, और वर्ष का उभरता सर्वश्रेष्ठ पुरुष जो खिलाड़ी उसमें अर्शदीप सिंह भारत के। तो इसमें आप देखेंगे तो जैसे चार पांच नाम लिखे हुए, इनमें से कोई एक सेलेक्ट किया जाएगा। जैसे आप देख रहे हैं यहाँ पर टी ट्वेंटी खिलाड़ी में सूर्य कुमार यादव भारत के हैं, सैम करन इंग्लैंड के हैं, सिकंदर रजा जिम्बाब्वे के हैं, मोहम्मद रिजवान पाकिस्तान के, तो ये नामित खिलाड़ी हैं। साथ ही वर्ष की उभरती सर्वश्रेष्ठ महिलाओं में भी ये सब नाम दिए गए हैं और आपको भारत वाले नाम ध्यान रखने हैं, जैसे रेणुका सिंह भारत की हैं, यास्तिका भाटिया भारत की हैं, तो जितने भी इसमें भारत वाले हैं वो जरूर याद रखिएगा। अगली अपडेट आपकी second last, India Open badminton एक ही क्वार्टर में श्रीकांत, लक्ष्य और प्रणय। नई दिल्ली से जो है वो न्यूज़ है। इंडिया ओपन को सुपर 750 में किया अपग्रेड, सिंधु का जो सामना है वो सुपनिदा से होगा, वो यहाँ पर बताया गया है। साथ ही प्रणय के खिलाफ अभियान की शुरुआत जो है वो सेन करेंगे, उनको लेकर भी यहाँ पर बताया गया है। सेन का पूरा नाम लक्ष्य सेन है। अगली और इस वीडियो की लास्ट अपडेट देखते हैं। ये अपडेट हमने आपको कल भी दी थी कि जो ब्राजील के महान फुटबॉलर पेले हैं उनका निधन हो गया। सदी के महानतम फुटबॉलर थे, ब्राजील में सन्नाटा, उनके बाद यहाँ पर प्रसिद्ध थी नंबर दस की जर्सी और मुक्केबाज मोहम्मद अली के साथ थे यहाँ पर, ये भी दिखाया गया है और श्रद्धांजलि उनको दी गई है, वो भी यहाँ पर बताया गया है। तो यही था हमारे इस ओवरऑल अपडेट में। इसी प्रकार डेली अपडेट पाते रहने के लिए चैनल सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल अवश्य ऑन कर लीजिएगा। वीडियो पसंद आए हो लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा। मिलते हैं अगले अपडेट में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद।